जय महाकाल मेरे प्रिय साधकों और मित्रों, आज मैं आप सभी को एक बात कहूँगा कि अगर ये आप वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे, मेरे लिए नहीं, आप खुद के लिए पूरा देखोगे, क्योंकि ये जो साधना है इतनी खतरनाक है। अगर आपने वीडियो को स्किप करके आगे चले गए तो बहुत सी बातें आप मिस कर जाओगे जो आपके लिए घातक हो सकती है। इसलिए इस वीडियो को पूरा सुनना ताकि आपकी सेफ्टी हो सके। इसमें मेरा कोई नुकसान नहीं अगर आप पूरा नहीं सुनोगे तो। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो के बारे में बातें। मुझे आपको यह बताना है कि ये जो मंत्र है इसे अगर आप ऐसे भी जप करोगे ना तो आपका सर पकड़ जाएगा, शरीर में वाइब्रेशन हो जाएंगे, रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये याद रखना, इसका जप भी अगर आप करोगे ना, ऐसे घर बैठे भी जप करोगे, शरीर में कंपन आने लगेगा आपके, रोंगटे जो है ना शरीर के ऐसे खड़े होने लगेंगी, ठंडी सी महसूस होके ऐसे कप कपाट होके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इतना पावरफुल और ख़तरनाक मंत्र है, क्योंकि इस मंत्र के जाप में आपने देखना, मंत्र में लिखा हुआ है कि सर चढ़े मसान मसनी, यानी जो साधक है उसके सर पे चढ़ के खेलती है मसान मसनी, उस पर लिखा भी है मंत्रों में। देखो, इसके आप जप करते हैं तो जो आसपास मसान मसनी होगी वो आपके सर पे चढ़ जाती है। इस मंत्र के आ, को अगर आप शमशान में जाप करते हो तो मसान मसनी आपके सर पे चढ़ के बाकी भूत प्रेतों को आपके ओर आकर्षित करती है। मसान मसनी के हाथ में, हाथ के नीचे कम से कम नहीं बोले तो पचास साठ हज़ार तो भूत प्रेत होते हैं, इतनी वो पावरफुल होती है, और वो आपके सर चढ़कर खेलेंगी तो आपकी क्या हालत होगी ये सोचो। इसलिए दूसरा एक वीडियो मैं बनाऊंगा, उसमें और एक मंत्र है, अगर सर पे मसान मसनी चढ़ जाए तो उसे कैसे उतारे, वो भी मंत्र है, तो वो दूसरे वीडियो में मैं अपलोड करूंगा। समझ रहे हैं आप? देखिए अब ये जो साधना है ये आपको कैसी करनी है मैं आपको बता रहा हूँ। अंधेरी रात होना, यानी जो अंधेरे के तरफ जाती हुई रात, और अंधेरा होना चाहिए, यानी अमावस के आसपास, ठीक है, अमावस के पहले, अमावस के पहले छः दिन, अमावस के बाद छः दिन, यानी ऐसे बारह दिन में तुम इसको कर सकते हैं। अमावस आने के छः दिन पहले कभी भी और अमावस से छः दिन बाद कभी भी इस साधना को कर सकते हैं, मतलब अंधेरी रात होती है वो। तो इन दिनों में आप ये साधना करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने शमशान खड़ा हो जाएगा, एक ही दिन में खड़ा हो जाएगा। ज़्यादा कोई आपको महीने भर चालीस दिन ऐसा जप करने की ज़रूरत नहीं, एक ही दिन में खड़ा हो जाएंगे। ये स्वयं सिद्ध मंत्र है जो आपको दे रहा हूँ, और ये मंत्र है देहाती बराडी मंत्र बोलते हैं इसको।
बराडी यानी गांव के तरफ में ये मंत्र किया जाता है और इन्हीं मंत्रों से भूत प्रेत उठा के कई लोग खेती भी कर लेते हैं। पुराने ज़माने में आपने एक कहावत सुनी होगी कि फलाने के पास में कोई शक्ति थी, भूत प्रेत था, मांत्रिक था, वो उसके हाथ के नीचे बहुत सारे भूत प्रेत थे। वो रात भर में पूरी खेती की जुताई वगैरह करके, बिजाई विजाई करके उसका खेत रेडी रहता था। सौ सौ एकड़ खेती एक एक दिन में लोग कर डालते थे। तो ऐसे भी लोग थे, इन्हीं के सहारे ये काम होता था। अब आपने देखा होगा मित्रों, इसमें मुरमुरा और फुटाने का उल्लेख है सामग्री में। तो ये जो फुटाना और मुरमुरा जब शैतान पूरे जागते हैं ना, तो उस समय में थोड़े थोड़े मुरमुरे और फुटाने फेंकते रहना पड़ता चारों दिशा में, क्योंकि यहाँ पे एक शैतान नहीं, कई सारे शैतान आके खड़े, भूत प्रेत आके खड़े हो जाते हैं। तो उनको बिजी रखना होता है, वो भूखे रहते, तड़पते। तो जैसे आप ये मुरमुरे फुटाने फेंकते हो ना, वो उठा उठा के खाते हैं नाचते हुए। जैसे आपने देखा होगा ना कि बहुत सारे कबूतर या बहुत सारी मुर्गियाँ कैसे दाने आप फेंकते हो तो चुग चुग के खाती है, ठीक उसी तरह ये सारे शैतान जैसे आप फेंकोगे ना फुटाने मुरमुरे, वो उठा उठा के एक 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 दाना खाती है। तो वो उनको वही दूर तक सीमित रखने के लिए, यानी उनको व्यस्त करने के लिए ये होता है मुरमुरा पुठाना। तो ये आपको फेंकते रहना होता है। और जब आप हवन करेंगे, इस मंत्र को पढ़ते हुए आपको हवन करना है। तो हवन कैसे करेंगे? तिल है, काली उड़द है और चावल है। तिल, काली उड़द, चावल को एक में मिला लेना है, ठीक है। उसमें आपको क्या करना है, इत्तर, आपको इसमें इत्तर ज़्यादा लगेगा, याद रखें, कम से कम दस बॉटल इत्तर होना चाहिए आपके पास, छोटे वाले। तो दस बॉटल इत्तर ले ले कम से कम। तो और ये इत्तर कौन सा लेंगे, जो मैयत के समय जब किसी की मैयत होती है तो मुस्लिम लोग लगाते हैं ना, मरने वाले को इत्तर लगाते, वो वाला इत्तर लेना है आपको, मैयत का इत्तर बोलते हैं उसको। तो वो इत्तर कम से कम तीन चार इत्तर डाल दे उसमें, चावल जो आपने मिलाया ना, चावल, काले तिल और काली उड़द जो मिलाई, उसको तीन चार इत्तर डाल के अच्छे मिक्स कर ले। अब आपको क्या करना है, उसी में मछली जो है, मछली अपने को बारीक वाली होना, छोटी वाली मछलियाँ, उन मछलियों को उसमें डाल दे। हो सके तो टुकड़े टुकड़े करके डाले, ज़्यादा से ज़्यादा मच्छी के जितने बारीक टुकड़े रहेंगे उतना अच्छा है, ठीक है। आप कैंची से काट के घर से भी ले जा सकते हो मच्छी को, बारीक बारीक वाली वो जो छोटी छोटी मच्छी आती ना, डेढ़ इंच दो इंच की मच्छी, बस उतनी वो वाली मच्छियाँ, उसके एक डेढ़ इंच की मच्छी होंगी तो उसके तीन टुकड़े करना है आपको ऐसा, और वो सामग्री में आपको मिला देना है। कलेजी के छोटे छोटे टुकड़े मिलाना है और थोड़ी कलेजी अलग रखना है। मुर्गी का जो मांस है वो भी मिलाना है और थोड़ा मांस अलग, पाव भर मांस और पाव भर कलेजी आपको अलग रखना है, ठीक है। बाकी का मिला देना है सामग्री में। उसके बाद में जहाँ पे आप हवन करेंगे वहाँ पे आपको पीपल की, आम की और आक मदार की लकड़ी होना हवन के लिए, ये बात विशेष ध्यान रखिए, तीनों लकड़ी होना और अच्छी मात्रा में। आक मदार की जल्दी जल जाती है, इसलिए थोड़ी मोटी मोटी लकड़ी ले आक मदार की।
या आप जल्दी मिलती नहीं होंगी तो पहले आप पेड़ काट के रख दे कुछ दिन पहले, तो सूख जाएंगे आपके साधना के समय तक, है ना। आँख मदार की लकड़ी। तो क्या करें, वहाँ पे थोड़ा हल्का सा गड्ढा खोदे, उसमें ये लकड़ियाँ सजा दे। उस हवन के वहाँ पे आपको गुलाल डालना है, बुक्का डालना है, सिंदूर डालना है, एक नारियल रखना है, एक पान, मैं लिखना भूल गया हूँ इस पे, तो एक पान ले लेना आपने। पान के ऊपर सुपारी रख के शमशान की धरती को ये चढ़ाना है, उससे पूरे शमशान के जितने मुर्दे होंगे वहाँ वो सबको चढ़ जाता है, ठीक है। उसके बाद नारियल रखे, ग्यारह रुपये दक्षिणा रख दे और उसके बाद में उठ के जाए आप जहाँ पे शमशान जलाते हैं ना चिता को, उस ओटे के ऊपर भी आपको एक नारियल चढ़ाना है, एक पान एक सुपारी आपको चढ़ाना है वहाँ पे। और जो आपने थोड़ा सा जो मांस वगैरह बचा के रखा मुर्गी का, उसमें से एक पीस मुर्गी का, एक पीस इसका कलेजी का और थोड़ी सी मछली वहाँ पे आपको रख देना है। एक इत्तर छिड़क देना है, एक छोटे से प्याले में पानी रख देना है, अगरबत्ती जलाना है और भगवान महादेव से अपने साधना के बारे में आपको अर्चना करना है कि हे भोलेनाथ, मेरी आज की जो साधना है इस साधना को पूरा हो ऐसा मुझ पर कृपा करे और मेरी रक्षा करे। ऐसा बोलकर फिर बाद में आपको शमशान देवता का ध्यान करना है, शमशान के राजा का। शमशान का राजा बोले तो वही जो मरे हुए लोग हैं उनमें से एक राजा रहता है शमशान का, तो उसका भी आपको ध्यान करना है, उसका अपमान नहीं होना चाहिए आपसे। महादेव के बाद उसका ध्यान करना है और वापस अपनी जगह पे आपको आ जाना है। अब आपको क्या करना है, ये सब सामग्री सजा दी आपने, उसके बाद बड़ा रिंगन खींचे, कम से कम पंद्रह बीस फीट ऐसा गोल घेरे का, ठीक है। वो लंबा आपने घेरा खींच लिया, उसका भी रिंगन मंत्र है, वो भी मैं आपको दे दूंगा रिंगन मंत्र। इसके चार पार्ट बनेंगे इस वीडियो के अलग अलग, ये अब एक मैं बनाऊंगा तो एक घंटे का बन जाएगा, इसलिए इसके चार मंत्र है और चारों मंत्र है। अब ये शमशान जगाने का, इसके बाद शमशान सुलाने का दूंगा, उसका इसका रिंगन मंत्र भी है, वो भी ले लेना आपने। और भूत प्रेत को वश में करने के लिए, वचन लेने के लिए एक मंत्र है, वो भी दूंगा। ऐसे चार मंत्र आएंगे इसके, समझ रहे हैं आप लोग। ये साधारण खेल नहीं है, गुड्डा गुड्डी का खेल नहीं है ये मंत्र मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। गलती करेंगे तो तुम्हारी फूटने वाली है, मेरे को कोई लेन देन नहीं है उससे। तो अब आप क्या करेंगे, वहाँ पे आपने घेरा बना लिया, आप अंदर आके बैठ गए, आसन बिछाए, आसन का कीलन किए, कीलन करने के बाद में आप वहाँ पे अग्नि प्रज्वलित करेंगे। प्रज्वलित करने के बाद में आप इस मंत्र का जाप करेंगे।
और एक सरसों का तेल और घी जो है वो एक में मिला लेंगे आप, है ना। <coughs> आपको बीच बीच में वो जो सरसों और घी जो दोनों मिलाया है उसकी थोड़ी थोड़ी आहुति बीच बीच में देना है। और हर मंत्र के ख़त्म होने के बाद आपको जो आपने हवन सामग्री बनाई है, मतलब चावल, काले तिल, वो कलेजी, मच्छी अच्छी डाल के बनाई है ना, वो थोड़ी थोड़ी आहुति हर मंत्र के बाद डालना है। और बीच बीच में आपको इसकी आहुति डालना है, घी और जो सरसों के तेल जो आपने बनाया है। आप देखेंगे एक घंटे के अंदर अंदर ही, कभी कभी तो पाँच मिनट में ही आ जाते हैं सामने, समझ रहे हैं आप। और शमशान जागेगा और हाहाकार मचाने लगेगा। तो आप देखेंगे चारों तरफ से दौड़ के आएंगे और इतने खतरनाक होते हैं ये कि बहुत खतरनाक होते हैं। इस समय आप डर गए तो एक तो पागल हो जाओगे या तो मर जाओगे। तो आपको और कुछ भी हो रिंग से बाहर नहीं भागना, भाग गए तो मर गए समझ लेना। उस रिंगन के अंदर ही रहना। अगर आपसे संभल भी नहीं रही होंगी तो कैसे भी वहाँ सुबह तक दिन निकाल लेना। सुबह होने के बाद वो चीज़ें अपने आप शांत होती है, पर रिंग के बाहर मत भागना। और जब आप देखेंगे, जैसे शुरुआत में आप जाप करने लगेंगे और आहुति डालने लगेंगे, आप देखेंगे शमशान का माहौल एकदम शांत रहेगा, कुछ कीड़े मकोड़े की किरकिर की आवाज़ आती रहेंगी। लेकिन जैसे आप इसकी शुरुआत करेंगे और वो जो शक्तियाँ आने वाली होती है उसके पहले क्या होता है, बहुत ज़ोरदार हवा चालू हो जाती है, मौसम एकदम बदल जाता है बारिश जैसा, और एकदम इधर उधर से कच कुच चलने फिरने की आवाज़ें चालू हो जाती है, डरावनी आवाज़ें, किसी की आवाज़ देने की आवाज़ें सब चालू होती है। आपको मंत्र जाप नहीं रोकना है, उस तरफ ध्यान नहीं देना है और मंत्र जाप करते रहना है आपको कंटिन्यू। अगर आपको ये मंत्र प्रक्रिया अच्छी लगी है तो बताएं, कमेंट करें नीचे। इसके बाकी के तीन पार्ट बनेंगे, तीनों पार्ट के वीडियो बनेंगे, वो आप ले ले ले, ले लेना। मैं इसके बाद में पार्ट टू, पार्ट थ्री और पार्ट फोर ऐसे तीन वीडियो अपलोड करूँगा, जिसमें सुरक्षा घेरा, आई हुई जो शैतान जो जागे है भूत प्रेत, उनको वापस सुलाने का एक मंत्र है, और उनमें से एक आत्मा को अपने वश में लेके उससे वचन लेने का एक मंत्र है। ऐसे तीन वीडियो अपलोड हो गए, ठीक है।